Welcome in our channel market news. Please like and subscribe and press the bell icon for latest video.
Hello दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में, जिसमें आज बात करेंगे अडानी पावर की। दोस्तों तो चलिए मैं सबसे पहले इसका जो प्राइस पैटर्न है उसको भी चर्चा करेंगे, बाकी और भी सारे फैक्टर्स है उसको भी मैं आपको बताऊंगा और इसका जो परफॉर्मेंस है उस पर थोड़ा डीपली स्टडी करेंगे और आपको मैं दिखाऊंगा कि आखिर आपको क्यों इस पर बेट करना चाहिए और इसका फ्यूचर आगे चलकर और भी ज़्यादा ब्राइट है। इसके बारे में चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं इसका जो फाइनेंशियल रिजल्ट आया है उस पर मैं आपको आज का जो हाईलाइट है वो दिखाता हूँ। ये देखिए अगस्त थ्री का अपडेट है, आज तीन बजे के आसपास इसका रिजल्ट आया है और उसमें कंपनी ने बहुत ही बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस करके दिखाया है। तो यहाँ पे दोस्तों जिस तरह का पावर सेक्टर में डिमांड है उसका पूरा पूरा इफेक्टिवली यूज करते हुए, जिसे अगर किसी कंपनी को बोलेंगे तो वहाँ पे अडानी पावर नंबर वन पे आता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि सिर्फ डेवलपमेंट ही नहीं, वहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी, रिवेन्यू, हर एक फ्रंट पे आप देखेंगे तो बहुत शानदार क्यू ऑन क्यू कंपेयर करें या फिर आप ईयर ऑन ईयर कंपेयर करें, बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस कंपनी ने करके दिखाया है। आप देख सकते हैं टोटल इनकम जो है, जो भी मैं फिगर बता रहा हूँ वो करोड़्स में रहेंगे, तो वो इनकम 7213 जो पिछले साल में था वो वहाँ से इंक्रीज होकर 15,509 करोड़ के आसपास आ चुका है, जो कि पिछले साल सिर्फ 7,213 था। और पिछले क्वार्टर की बात करें तो पिछले क्वार्टर में 13,307 था। तो हर फ्रंट पे आप क्यू ऑन क्यू बेसिस पे भी देखें तो उछाल है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 115% के आसपास का उछाल है, तो बहुत शानदार परफॉर्मेंस है वहाँ पे। उसके बाद आप देखेंगे टोटल एक्सपेंसेस, तो जब इनकम इंक्रीज हुआ तो एक्सपेंसेस भी थोड़ा इंक्रीज हुआ है, लेकिन वो मार्जिन को इफेक्ट करता हुआ नजर नहीं आ रहा। तो यहाँ पर बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस है, वहाँ से भी देखें। और जो नेट प्रॉफिट है वो देख सकते हैं, नेट प्रॉफिट 278 करोड़ के आसपास था पिछले साल, पिछले क्वार्टर में 4645 था, इस बार वहाँ से भी इंक्रीज होकर 4779। तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया इंक्रीजमेंट आपको देखने को मिला है, बहुत शानदार। और ये जर्नी जो है आगे ऊपर की तरफ अभी जारी रह सकती है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो बेसिक डाइल्यूटेड ईपीएस है वो पिछले साल जीरो डेसिमल वन एट माइनस था, वो इस साल इलेवन डेसिमल फाइव एट पॉजिटिव में है। तो यहाँ पे दोस्तों काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कंपनी ने करके दिखाया है। आप देखें टोटल कंप्रीहेंसिव इनकम वो 269 जो कि पिछले साल था वो इस बार 4822 करोड़ के आसपास है, जो कि पिछले क्वार्टर में 4690 के आसपास था। तो वहाँ से भी बढ़िया परफॉर्मेंस कंपनी ने करके दिखाया है।
तो यहाँ पे दोस्तों काफ़ी बढ़िया ये परफॉर्मेंस रहा है कंपनी का। अगर आप यहाँ पे देखें कंपनी का जो अलग अलग फ्रंट पे देखें रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस कैसा रहा है, उसके बाद आप total profit before interest tax देखें तो वहाँ पे भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है। 484 करोड़ के आसपास से इंक्रीज होकर 5981 करोड़ पे है। और अगर यहाँ पे देखें रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस तो 6568 से इंक्रीज होकर 13,723 पे रहा है। और अगर यहाँ पे टोटल एसेट्स की बात करें तो टोटल एसेट में भी अच्छा खासा इंक्रीमेंट देखने को मिला है। यहाँ पे देख सकते हैं eighty thousand four hundred seventy seven crore से इंक्रीज होकर eighty six thousand five hundred thirty crore के आसपास टोटल एसेट में इंक्रीमेंट है, जो कि पिछले क्वार्टर में देखें तो eighty one thousand nine hundred eighty one था। तो दोस्तों यहाँ पे काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है। और अगर टोटल लाइबिलिटीज़ की बात करें तो टोटल लाइबिलिटीज़ में भी आपको दिखेगा कि sixty six thousand eight hundred forty eight जो कि पिछले साल था वो sixty three thousand two hundred seventy seven पिछले साल, और इस साल देखें थ्री मंथ में इस बार का sixty three thousand zero zero four है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर इसको स्टैंडअलोन बेसिस पे भी देखेंगे तो वहाँ पे भी काफ़ी बढ़िया कंपनी का परफॉर्मेंस है स्टैंडअलोन बेसिस पे भी। तो यहाँ पे देख सकते हैं वन थर्टी फोर जो पिछले साल था वहाँ से इंक्रीज होकर टू एटी एट करोड़ पे आ चुका है। तो वहाँ से भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे यहाँ पे थोड़ा डिप्रिसिएशन है, यहाँ पे 582 से डिक्रीज होकर 288 पे है। तो यहाँ पे दोस्तों टोटल एक्सपेंसेस बढ़ता हुआ नजर आया है, इसके कारण से वहाँ पे थोड़ा डिप्रिसिएशन है ज़्यादा। और यहाँ पर अगर आप देखें टोटल कंप्रीहेंसिव इनकम तो पिछले आ, साल 46.79 करोड़ का निगेटिव था, वो इस बार 33.48 निगेटिव है। अगर आप देखेंगे पिछले क्वार्टर में तो फोर डेसिमल फाइव फोर का ही निगेटिव, तो वहाँ पे थोड़ा डिप्रिसिएशन देखने को मिला है। तो दोस्तों लेकिन फिर भी अगर आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है। यहाँ पे जीरो डेसिमल सेवन सिक्स जो निगेटिव था वहाँ से जीरो डेसिमल सिक्स एट जो डायल्यूटेड ईपीएस है वहाँ पे, तो टोटल यहाँ पे इंक्रीमेंट ही आया है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है। अगर कुछ इसके हाईलाइट आप देखेंगे तो वहाँ पे देख सकते हो कौन से रिलेटेड टोटल रेवेन्यू जो रहा है Q one F Y twenty three का, वो सेवन टू वन थ्री से इंक्रीज होकर फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड नाइन यानी वन हंड्रेड फिफ्टीन परसेंट का ग्रोथ दर्ज किया कंपनी ने। दूसरा अगर आप देखें कंसोलिडेटेड ईबिटा तो वो two thousand two hundred, two thousand two hundred ninety two crore से इंक्रीज होकर seven thousand five hundred zero six crore पे आ गया ईबिटा। तो यहाँ पे टू ट्वेंटी सेवन परसेंट का इंक्रीमेंट है। अगर आप यहाँ पे देखें इनका जो रिवेन्यू का रिकॉग्निशन है वो 4212 करोड़ है, 657 करोड़ से इंक्रीज होकर, तो वहाँ पे भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है वहाँ पे। और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी देखें तो वहाँ पे भी 16 इंटू का मतलब जितना भी 278 से इंक्रीज होकर जो 4780 करोड़ पे, वहाँ पे आप देख सकते हैं 16 इंटू यानी 1600% का इंक्रीमेंट है। तो दोस्तों यहाँ पे कंपनी का और जो आउटलुक है वो भी काफ़ी ज़बरदस्त है। अगर आप मैनेजमेंट की कमेंट्री सुने तो वहाँ पे भी काफ़ी कुछ मैनेजमेंट ने आगे का जो है अपॉर्चुनिटी सीज करने की बात कही है, तो उस पर भी आपका ध्यान होना चाहिए। और आगे काफ़ी बुलिश हो सकता है क्योंकि पावर सेक्टर के लिए अलग से इंसेंटिव है वो भी आ, सरकार दे रही है। और यहाँ पे देख सकते हैं कमेंट्री है वो आगे देख रहे हैं ग्रोथ 16.8% का उसमें भी, और आगे देख सकते हैं 215.9 गीगावाट तो जो करने वाले हैं तो और भी नए हाइट और लेवल को छूने के लिए बहुत ज़्यादा तत्पर है। और जिस तरह का कोल का और पावर सेक्टर का डिमांड है वहाँ से आगे बहुत ही तेज़ी आने की संभावना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बिजनेस के बारे में जो अपडेट मिला है तो वहाँ पे भी काफ़ी बढ़िया अच्छा अपडेट है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि जो इंटरिम ऑर्डर मिला है उसके बारे में भी कंपनी बोलती हुई नजर आई है। और अगर आप देखें कमेंटिंग तो कमेंट्री में जो मिस्टर अनिल सरदाना है जो मैनेजिंग डायरेक्टर है अडानी पावर के, उन्होंने कहा है कि as the world goes through a period of increase uncertainty and hyper inflation, लेकिन दोस्तों जो इसका मेन बात है वो उन्होंने कहा है कि जो नेचुरल रिसोर्सेज है उसका जो एक इम्पैक्ट आया है मार्केट और इकोनॉमी पे, तो उसमें जो Adani power has been able to utilize the opportunities presented by the market situation effectively. तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि जो एक्सीलेंस है ऑपरेशन का उसको ये डाइवर्सिफाई करते हुए जो पावर डिमांड को है उसको मीट करेगी, और यहाँ पे जो प्रॉफिट प्रॉफिट प्रॉफिटेबिलिटी है उसको वो काफ़ी इंक्रीज करती हुई नजर आएगी। तो यहाँ पे दोस्तों जो ऑपरेशन है और फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है दोनों बेसिस पे यहाँ पे बहुत ही शानदार रिजल्ट कंपनी ने पोस्ट किया है। और दोस्तों जिस तरह के गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, राजस्थान में इसका परफॉर्मेंस है और जो 40 मेगावाट सोलर पावर प्लांट है वो जो गुजरात में लगा रही है वहाँ से भी काफ़ी बुलिश नज़र आ रहा है और आगे कंट्रीब्यूशन नज़र आएगा, तो और भी यहाँ पे आई ब्लिंक करने वाले इसके नंबर आएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं जिस तरह के इसका परफॉर्मेंस है, मैं सबसे पहले आपको ले चलता हूँ। देखिए फाइनेंशियल्स किस प्रकार के हैं जो रहे हैं, आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो यहाँ पे एस एच एच फंड जो है 18,703 करोड़ पे है और यहाँ पे जो इसका टोटल एसेट है 81,981, यानी यहाँ पे अगर प्रॉफिटेबिलिटी में अगर आप बात करेंगे तो पिछले 10 साल के अपने हाईएस्ट लेवल पे है। यहाँ पे nine nine thousand four hundred thirteen crore का प्रॉफिट इस साल में आप दर्ज किया, पिछले साल में आप देख सकते हैं।
तो कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट जो रहा है वो काफ़ी बढ़िया है। कैश फ्लो देखिए, आपको कैश फ्लो ही बता देगा किस प्रकार का बिजनेस चल रहा है। अब तक के सबसे हाईएस्ट लेवल पे ten thousand two hundred thirty three crore, cash and cash equivalent जो है वो भी सेवन हंड्रेड एटी टू करोड़ पे आ चुका है। तो काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है। और यहाँ पे आपको ये भी दिख जाएगा कि किस तरह का यहाँ पे परफॉर्मेंस रहा है शेयर होल्डिंग पैटर्न से भी, कि एफ आई आई यहाँ पे बुलिश नज़र आ रहे हैं और, और भी स्टेक बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे twelve decimal five three percent का होल्डिंग ले चुका ऑलरेडी, डी I I का भी फाइव परसेंट का होल्डिंग ऑलरेडी है। दोस्तों यहाँ पे प्रमोटर का होल्डिंग seventy four decimal nine seven है, तो ये काफ़ी कुछ अपने आप में बयां करता है। पब्लिक की होल्डिंग जो है ट्वेंटी फाइव, जिसमें से आप देख सकते हैं ट्वेल्व डेसिमल फाइव थ्री और five decimal zero three, almost seventeen decimal five यहाँ पे इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है। ओनली एट परसेंट के आसपास ही आपको यहाँ पे रिटेलर्स दिखेंगे। तो दोस्तों इसमें काफ़ी आगे तेज़ी आने के चांसेस और भी ज़्यादा है। तो दोस्तों अगर यहाँ पे इसका प्राइसेस देखें तो प्राइसेस जो है अपने 52 वीक हाई, यानी अपने 52 वीक हाई पे आज क्लोजिंग दिया है, तो ये काफ़ी बुलिश नज़र आ रहा है और यहाँ से आप टारगेट और भी ऊपर के सेट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप तक अब तक आपने मेरा टेलीग्राम चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब जरूर करें और देख सकते हो उसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां जाकर देख सकते हैं कॉल के किस तरह का। मैंने आज ही अडानी पावर का जो कॉल शेयर किया था, तीनों टारगेट वहां पे मीट करते हुए नजर आए हैं और वहां पर आप जुड़ कर देख सकते हैं कि जो भी कॉल शेयर किए थे काफ़ी बढ़िया है। आप वहाँ पे एजुकेशनल पर्पज़ के थ्रू भी ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पे आप देखेंगे कि काफ़ी बढ़िया एक्यूरेसी है। और दोस्तों अगर आपने अब तक यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है इस चैनल को तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि ऐसे ही जो भी अपडेट होता है और जिस भी शेयर में आपका आपको इन्वेस्ट करना है वहाँ पे भी आपको एज ए लर्निंग पर्पस भी यहाँ पे बताया जाता है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो भी टारगेट है 52 वीक के ऊपर है, तो यहाँ पे आपको पहला ही टारगेट है यहाँ से आप थ्री फिफ्टी रुपीज़ के सेट कर सकते हैं, दूसरा टारगेट आप यहाँ से थ्री फिफ्टी एट रुपीज़ के सेट कर सकते हैं और तीसरा टारगेट यहाँ पे थ्री सिक्सटी फाइव। दोस्तों तो ये तीनों टारगेट आपको शॉर्ट टर्म में ही अचीव होते हुए नज़र आ सकते हैं। तो ऐसे ही छोटे बड़े अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आप कोई भी वीडियो मिस नहीं कर पाए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में नए न्यूज नए अपडेट के साथ। धन्यवाद।